Elon Musk जो अमेरिकी बिजनेसमैन हैं, बिलेनियर हैं, जिनको आज की डेट में हर कोई जानता है, उन्होंने पहली बार इंटरव्यू में अपने मरे हुए बेटे के बारे में बात किया है।
मुझे कुछ समझ में आता, उससे पहले धोखे से मुझसे हस्ताक्षर भी करा लिए गए। उन्होंने मुझसे कहा था कि ये दवा नहीं दी गई तो वो आत्महत्या कर सकता है।
Your son is dead. So my son Xavier is dead, killed by the woke mind virus.
Elon Musk के 18 वर्षीय बेटे ने ये घोषणा किया कि वो अपना लिंग, जो जेंडर होता है, उसे परिवर्तन करेगा। उसने अपना नाम बदल करके एक लड़की नाम रख लिया, Vivian Jenna Wilson, जो कि एक लड़की का नाम होता है और पहले उसका नाम जेवियर हुआ करता था। कुछ सूत्रों से पता चला है कि उसे स्कूल में ही सेक्स चेंज के लिए तैयार किया जा रहा था, उसे डोजे दिए जा रहे थे, स्कूल में ही उसे हार्मोन्स के इंजेक्शन दिए जा रहे थे ताकि उसके अंदर लैंगिक पहचान को लेकर के एक भ्रम पैदा हो जाए। उसके अंदर भ्रम पैदा करने के लिए ये हार्मोन्स के इंजेक्शन दिए जा रहे थे। Elon Musk का बेटा अब एक लड़की के रूप में रहने लगा था। एक वर्ष पहले ही Elon Musk की बेटी कम्युनिस्ट बन गई थी। उसने Elon Musk के बारे में बहुत बड़ी बात कह दी थी। उसने बोला था कि जो पैसे वाले लोग होते हैं वो बहुत ही बेकार होते हैं, बहुत ही ख़राब होते हैं। और ये सिर्फ अमेरिका में नहीं, सिर्फ यूरोप के कंट्री में नहीं, बल्कि ये इंडिया में भी अपना पाँव पसार चुका है। ये सब अमेरिका में हो रहा है, लेकिन आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये wokeisom नाम का जो बीमारी है, जो मानसिक बीमारी है, अब वो इंडिया में भी फैल रही है। हमारे समाज को, हमारे बच्चों को इससे बहुत ज़्यादा खतरा है। जेंडर चेंज को लेकर के एक बहुत ही बड़ा मानसिक बीमारी चल रही है पूरी दुनिया में। भारत में भी इसे स्कूल्स, टीचर्स और बुक्स, इंटरटेनमेंट के ज़रिए उसको मीडियम बना करके इसे बच्चों के अंदर पहुंचाया जा रहा है, उनका माइंड डाइवर्ट किया जा रहा है। जिस puberty blockers के कारण Elon Musk ने अपने बेटे की जान गंवा दी है, वो धीरे-धीरे इंडिया में भी अपना पांव पसार रहा है। और इसका जिम्मेदार कोई और नहीं है, बल्कि सरकारी पैसे से चलने वाला एक संस्था जिसका नाम है एनसीईआरटी। अकेले इस संस्था ने जितनी क्षति पहुंचाई है भारत के समाज और धर्म के ऊपर, उतना और कोई संस्था ने नहीं पहुंचाया होगा। Puberty blockers का आइडिया 2021 में कोविड के दौरान ही लॉन्च किया गया था, जिसके अनुसार टीचर्स को बच्चों के लैंगिक विविधता यानी कि जेंडर डाइवर्सिटी के बारे में संवेदनशील होना चाहिए, ऐसा उसमें बताया गया था। अब आप लोग सोचेंगे कि ये क्या होता है, जेंडर तो दो ही प्रकार के होते हैं, मेल और फीमेल, जो कि सारे लोग जानते हैं। कुछ बच्चे थर्ड जेंडर के भी हो सकते हैं, तो इसमें डाइवर्सिटी की क्या बात है। स्कूल में पढ़ने वाले ट्रांसजेंडर के आड़ में बनाई गई इस मैनुअल वो सारी वामपंथी मसाला भरे गए थे, जो कि अमेरिका में पहले से ही एक महामारी की तरह फैल चुकी। इसके अनुसार स्कूल्स में लड़कों और लड़कियों के लिए अलग-अलग वॉशरूम नहीं होना चाहिए। इससे बचपन में ही बच्चों का ब्रेन वॉश किया जाता है।
कि सिर्फ दो ही जेंडर होते हैं, मेल और फीमेल। इसके अनुसार स्कूल में यूनिफॉर्म जो है बच्चों का, जो स्टूडेंट्स का यूनिफॉर्म है, वो सेम होना चाहिए मेल और फीमेल स्टूडेंट्स के लिए। एनसीईआरटी के इस टीचर मैनुअल में जेंडर फ्लूइडिटी की बात की गई थी। इसका अर्थ ये होता है कि जो भी इंसान जब चाहे वो अपना जेंडर चेंज करके अपनी नई पहचान बना करके रह सकता है और इसका छूट देता है सरकार। पूरी तरह से इच्छाधारी, जब चाहे लड़का जब चाहे लड़की। यही है यूरोपियन कंट्री का दुष्प्रभाव अपने समाज पे। जब बच्चों को फॉरेन कंट्री में आप भेजते हो बिना कुछ सोचे बिना कुछ जाने, तो उसका यही असर पड़ता है। वही कल्चर अब हमारे इंडिया में भी अपना पाँव पसार रहा है। एनसीईआरटी के इसी डॉक्यूमेंट में puberty blockers की बात की गई है, जो कि एक मेडिसिन है, जो कि एक दवा है। इस दवा के यूज से बच्चों के अंदर जो लैंगिक विकास है उसे रोका जाता है। अब मान लो अगर आपके बच्चे को ऐसा लगा कि लड़की बनने में ज़्यादा प्रॉफिट है, तो इस puberty blockers मेडिसिन का इस्तेमाल करके जो लड़के का गुण है उसे स्लोली ख़त्म कर देता है और वो लड़कियों जैसा बिहेव करने लगती है। इस मैनुअल्स के अनुसार टीचर्स को चाहिए कि बच्चों को इस काम में मदद किया जाए, हेल्प किया जाए। जेंडर चेंज के लिए बच्चों के पेरेंट्स की अनुमति की कोई ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, ऐसा भी इस डॉक्यूमेंट्स में मेंशन किया गया था। जब लोगों ने हंगामा किया तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस टॉपिक को, इस मैनुअल को, जो मैनुअल ट्रेनिंग था, उसे रद्द किया। लेकिन खतरा अभी भी टला नहीं है। प्राइवेट स्कूल के माध्यम से इसे और भी आगे बढ़ाया जा रहा है, लोगों के बीच में फैलाया जा रहा है। इस मैनुअल्स को बनाने वाले कोई और नहीं बल्कि हार्वर्ड जैसे यूएसए की टॉप यूनिवर्सिटी से पढ़कर आए हुए लोग हैं। Gender diversity, gender fluidity, puberty blockers, ये ऐसे नाम हैं जो मेरे को लगता है कि 99% इंडियंस नहीं जानते होंगे, जो पहली बार शायद इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि ये शब्द क्यों यूज किए जाते हैं, कि इसका मतलब क्या होता है, और ये जानना हमारे समाज के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। समय रहते हुए अगर नहीं जान पाए तो बहुत बड़ा डिजास्टर हो सकता है। लेकिन यूरोप में, यूएसए जैसे कंट्री में ये महामारी की तरह फैल चुका है। Elon Musk, जिनके पास इतना पैसा है कि हर कंट्री में एक एक हॉस्पिटल खोल सकते हैं, लेकिन वो अपने बच्चे को नहीं बचा सके, तो आम आदमी का क्या हालत होगा आप समझ सकते हो।
So I lost my son essentially. Uh, so you know they,
I'm sorry to hear that.
yeah.
I can't imagine what that would be like.
Gender diversity, gender fluidity, puberty blockers, ये सब भारतीय समाज की बातें नहीं हैं और ये सब प्रॉब्लम्स अमेरिका जैसे विकसित देश में हो रहा है। समझ सकते हैं आप लोग, जहां वामपंथी पूरे लोकतंत्र में दीमक की तरह पहुंच चुके हैं। विश्व भर के वामपंथी इस विचार को बढ़ावा देने में लगे हैं कि जो लड़का है या लड़की है वो प्रकृति का देन नहीं है, बल्कि समाज तय करना चाहिए कि कौन लड़का बनेगा कौन लड़की बनेगी।
अजीब बात है। इसकी गंभीरता का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जो डब्ल्यू एच ओ है वो अपने वेबसाइट पे ये मेंशन किया है कि gender is a social construct. दुनिया में बहुत ज़्यादा लोग इस बात को बढ़ावा देने में लगे हैं। इनके अनुसार मेल फीमेल के बाद भी 72 जेंडर्स हैं इस धरती के ऊपर, जो कि हम आप नहीं जानते हैं। ये सब अमेरिका की देन है और वो जब चाहें तब एक जेंडर से दूसरे जेंडर में परिवर्तित हो सकते हैं, इसका छूट है। हिंदू समाज इस जेंडर डाइवर्सिटी के अगेंस्ट और वामपंथी ये अच्छी तरह से जानते हैं कि भारत में अगर किसी को बांटना है तो धर्म और जाति के नाम पे आसानी से बांटा जा सकता है। सरकार का ध्यान इस प्रॉब्लम पे कब जाएगा ये तो हमें पता नहीं, लेकिन हम आप जैसे लोग जब इस समाज में रहते हैं तो हम लोगों का भी कुछ कर्तव्य बनता है। अगर हाथ पे हाथ रख करके सिर्फ गवर्नमेंट के ऊपर आप बैठे रहेंगे कि गवर्नमेंट कुछ करेगा तो कुछ नहीं हो पाएगा। हम सभी लोगों को आगे आकर के मिल करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहिए, इससे पहले कि देर हो जाए। woke mind virus का जो खतरा है वो बच्चों पे बहुत ज़्यादा है। तो बच्चों को स्कूल में क्या सिखाया जाता है, बुक्स में क्या पढ़ाया जाता है, उसे घर पे आप लोगों को क्रॉस चेक करना बहुत ज़रूरी है। आप आंख बंद करके विश्वास मत कर लेना कि बुक में जो चीज़ें बताया गया है वो एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट ही है, या फिर कोई उसमें जानबूझ करके एक अलग तरह का मैटर प्रिंट कर सकता है ताकि बच्चों के ब्रेन को वॉश किया जा सके। तो जो भी कुछ बच्चे पढ़ते हैं बुक्स में, स्कूल्स में, उसे क्रॉस चेक करना पेरेंट्स का ड्यूटी बनता है। बच्चों को सही गलत का जो फ़र्क करना है उसे बताना चाहिए कि वो भी इस चीज़ को समझ सके कि क्या गलत है, क्या सही है, क्या उसे सही पढ़ाया जा रहा है या क्या गलत पढ़ाया जा रहा है। वो आकर के पेरेंट्स से ओपनली बात कर सके। तो इन चीज़ों को आपको एज पेरेंट्स बच्चों में डालना है। Gender, history, human rights, environment, इन टॉपिक की जो पढ़ाई होती है स्कूल में, इन चार पांच टॉपिक को आपको घर में आकर के बच्चों को चेक करना है, उनके बुक्स चेक करने हैं कि आखिर में उस उसमें सही क्या है, गलत क्या है, कुछ गलत तो नहीं बताया जा रहा है। Elon Musk एक बिलियनियर हैं जो कि पैसे के बल पे चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अपने बच्चे को इस दिमागी वायरस से नहीं बचा पाए। तो आप समझ सकते हैं कि कितना सीरियस टॉपिक है, कितनी सीरियस बात है ये। अगर एक बार फैल गई तो ये महामारी की तरह पूरी दुनिया को ख़त्म कर सकता है। तो आप सोच सकते हैं कि हमारे आप जैसे लोगों के लिए ये कितना बड़ा खतरा बन रहा है। आई होप वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।